बिलकुल सुकून सा महसूस होता है यहाँ पर पौधों को पानी देने के बाद स्टार्ट होते हैं किचन के दुसरे छोड़े छोड़े काम जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन्ट है हलो गाइस गुड पॉर्निंग आज मैं आपको बताऊंगी मेरी सुबह कैसे होती है सुबह उठके सबसे पहरे मैं आती हूँ किचन में जहाँ पर दो खिड़किया है एक खिड़की पढ़ती है यहाँ इस डिरेक्शन में जहाँ से सुन्दर से संद्राइस का नजारा में एंज़ॉय करती हूँ और यह है मेरे गुलाब के प्यारे प्यारे पौधे तो यही मेरा चूटा सा गार्डन जहाँ पर वक्त बिताना मुझे बहुत ज्यादा पसंद है बिलकुल सुकून सा महसूस होता है यहाँ पर तो दीन की शुरुवात ही होते है संद्राइस के साथ में और मेरे प्यारे प्यारे पौधों और फुलों के साथ में और वैसे भी सुबह सुबह उठके तुरंथी किचन के काम में लग जाना मुझे अच्छा नहीं लगता मतलब क्या मोड़े नहीं बनता काम करने का और विंडों में कुछ गुलाब के पौधे लगा हैं उसे तरह यहां पर यह जो पौधे है मोहां की मोगड़ा की पीछे की तरफ देखिए यह जो यहां पर यह वाला तुलसे का पौध है और तुलसी और मोगड़ा के बीच में जो चोटा सा प्लांट था वो और आपने घरों में कौन से कौन से पौधे लगा रखे हैं पुझे कौमेंट जरूर करना और इस यह है एलोवेरा जिसे रोज के रोज पानी देने की जरूरत नहीं रहती है अगर हम रोज इसे पानी देंगे तो यह जो पौधा है यह खराब हो जाता है ऐसा मैंने सुना है तो मैं हर दो तिन दिन में एक बार एलोवेरा को पानी देती हूँ पौधों को पानी देने के बाद स्टार्ट होते है किचन के दुसरे छोड़े छोड़े काम जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन्ट है तो इन में सबसे पहले आता है दूद में से मलाई अलग करना तो मल इसमें भी दही डालके उसको जमाना होता है तो अगर ये मलाई जो है परफेक्ट जम्मी होगी तो हमें इसे चरन करने की भी जरूरत नहीं है थोड़ा सबस चम्मत से इसको चला के आप देख सकते हो ये जो मक्खन है पूरा अलग हो चुका है पांच से छे दिन की मलाई ज मन में एक खुशी से मिलती है कि हमने घर का घी बनाया और घर का घी हम यूस कर रहे हैं यह वाला घी मैं बगवान की पूझा में या कुछ पनाना हो तभी करती हूँ और घर के लिए जब हम रोटियों पर एपलाई करते है तो यही वाला घी सबको चाहिए उसमें फिर बahar कि घी का टेस्ट हमें नहीं भाता और अगर कम पढ़े तब मैं बाहर से एक्स्ट्रा शॉप कर लेती हूँ कभी-कभी और इसके बाद शुरू होते है मेरे किचिन के बागी सारे काम जैसे कि चाय नाश्ता बनाना वगेरा वगेरा जो हम बात में कभी डिसकस करेंगे और अगर आज की वीडियो पसंद आए है तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब, कॉमेंट